नगंधो गुणों पेतं एतं कुसम संतती पूजयामी मुनिंदस सिरिपाद सरोरु है पूजय मी बुद्धं कुसमे ननेनं पुईये नमेते नलभा मी मोखंग उफं मिलायती यथा इदं में कायोत थायाती विनास भाव घनसारप दीतेन दीपेन तमधन सिनां तिलोग दीप संगुद्धं कुजयामी तमोनुदं सुगंधी कायव दनं अनंत गुणगंधिना सुगंधी नाहग हाई एवरिवान स्वागत करते हूँ आपका अपनी चैनल ग्रहने गार्डन ब्लाग समें और अभी आपने देखा कि हमें करना है पूजा लेकिन पूजा करने से पहले हमें और भी बहुत सारी तैयारिया करनी होती है तो मैं अभी माला बना रही हूँ बाबा साहब के लिए क्योंकि बुद्ध भगवान की मुर्ती में माला नहीं चड़ती है इसलिए मैं बाबा साहब के उपर चड़ाने के लिए एक ही माला तयार कर रहे हूँ ताकि हमारी जो पूजा का इस्थान है बहुत ही सुन्दर दिखेगा तो अभी आप ये देख रहे हैं कि हम लोग थोड़ा थोड़ा फूलों को अच्छे से पूरा तोड़ लिया है गेंदे के फूलों से ही अधिकतर हम लोग सजाते हैं मंदीर को तो अभी आप ये देख रहे हैं मैं बस मेरे पास में दो गुलाब के ही फूल रखे थे इसलिए गेंदे के फूलों के बीच में मैंने दो गुलाब के फूल रख दिये हैं ताकि हमारा जो पूजा का इस्थान है और जो जगह है बहुत ही सुन्दर लगे और यहां पर सभी महिलाए भी आ चुकी है हम लोग हमेशा पूजा अकेले ही करते हैं लेकिन आज हम सब मिलकर पुर्णिमा के दिन पूजा करने वाले हैं तो अभी आप ये देख रहे हैं कि मेरी पूरी पूजा की तैयारी हो रही है और पूजा की तैयारी होने के बाद में हम यहां पर लेंगे वंदना और वंदना के कारेक्रम घरो घर होते हैं और होना भी चाहिए क्योंकि इसे हमारे पूरे घर में सांती बनी रहती है और हमारे भविसे के लिए अप्सारे ने कारे भगवतो हरतो सम्मा संभुदष्य भुद्धम सरनम गच्छामी दुतियंपी बुद्धं सरनम गच्चामी पात्नाचि पाता वेरमनी शिकापदं समाधयामी आधिन्यदाना वेरमनी शिकापदं समाधयामी आमे सुमिच्चाचारा वेरमनी शिकापदं समाधयामी सुधा मेरमज्य पमाजटाना वेरमनी शिकापदं समाधयामी आधिन्यदाना वेरमनी शिकापदं समाधयामी इमाय घमान घमठपतिया घमम्मुझे मि इमाय घमान घमठपतिया शंगम्मुझे मि इस प्रकार से मैंने आज अपने घर में सारी तैयारी और पूजा की है दोस्तो सभी ने मिलकर घर में वंदना करके सभी के लिए मंगल कामना भी की है और हमारे घर में हमेशा सुक्सानती बनी रहे इसके लिए मैंने आज पूजा की थी आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तो थेंक यू नमस्कार जैभी